नमस्कार, Food Cravings Unlimited में आपका स्वागत है, तो आज के हमारी रेसिपी है, अमबाडी की सबजी की रोटी, तो इसके लिए हमें चाहिए अमबाडी की सबजी, हम इसको अमबाडी की भाकर भी बोलते हैं, तो यहाँ पर मैंने अमबाडी की सबजी लेए हैं, उसको अच्छे से मिर्च, लसुन की कलिया, हराधनिया, थोड़ा जीरा, और नमक डाल देंगे हापे, और उसका अच्छे से पेस्ट बना लेंगे, और इमिर्च का पेस्ट, और जो हमने सबजी पकाई थी, उसको भी हम मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे थोड़ा सा, यहाँ मैंने लिया है ज वो पूरी डाल देंगे, जवार के आटे से ही रोटी मैं बनाऊंगी यहापे, और फिर इसमें डाल देंगे हरी चटनी, आधी चम्मच, हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच, एक चम्मच, पलाल मिर्च पाउडर, वो थोड़ा सा, जीरा, और उसको अच्छे से मिक्स क अधे से मसल ना आए, ऑर थोड़ा सा पानी डालना है, रो बनाने के लिए यहां मेने आटा लगा लिया है, अब हम इसके चोटी-चोटी साइस के ऑल कर लेंगे, और हम इसको रोटी की जिए सा बेल लेंगे, इसको साइट से प्रसे कर लेंगे, यहां पर मैंने तबा GARम कर को रखा है low to medium heat पे रोटी को पका लेंगे उपर से थोड़ा पाने लगा लेंगे कि फिर एक से देड़ मिनिट के बाद है हम रोटी को पलट देंगे कि देखो एक साइट से थोड़ी पक गई है वह मैं इसको दूसरे साइट से अच्छे से पका लेंगे और फिर हम इसको डारेक्ट गैस पर पकाएंगे गैस पर पकाने से एकदम फूलती है यहाँ पर हमारी अमबाडी की सबजी की रोटी बनके तयार है हम इसको प्याज और हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं खाने में एकदम ही टेस्टी है तो थाइक्स पर वाचिए रचेपी